मौसम से जुड़ी जानकारी और लाइव मौसम खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाकर हर अपडेट पर नजर रखें।
बिहार में चार दिनों तक झमाझम बारिश के आसार, कई जिलों में होगी बारिश और वर्षा। आपको बता दें, वज्रपात और आंधी तूफान को लेकर भी अलर्ट जारी किया गया है। निचले स्तर में जल जमाव, यातायात बाधित, बिजली सेवा बाधित होने के बजाय संभावना जताई गई है कि 24 जून के दौरान राज्य के कुछ जिलों में वर्षा के साथ वज्रपात और तेज आंधी चलने की प्रबल संभावना है। मौसम विभाग की ओर से इसके कारण अगले चार दिनों तक जान माल की हानि होने के साथ साथ निचले स्तर में जल जमाव, यातायात बाधित, बिजली सेवा बाधित होने की संभावना जताई गई है। ऐसी स्थिति में लोगों को सतर्क रहने की सलाह भी दी गई है। यूपी मौसम विभाग के अनुसार कानपुर नगर, कानपुर देहात, औरैया, झांसी, ललितपुर, जालौन, हमीरपुर, महोबा, बांदा, फतेहपुर, चित्रकूट में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। वहीं आगरा, फिरोजाबाद, मैनपुर, इटावा, कन्नौज, बहराइच, श्रावस्ती, बलरामपुर, सिद्धार्थनगर, महाराजगंज, गोरखपुर, कुशीनगर और देवरिया में भी बारिश के अच्छे संकेत हैं। वहीं बिजनौर, अमरोहा, रामपुर, बरेली, मुरादाबाद, सीतापुर, लखीमपुर खीरी, उन्नाव, गोंडा, प्रयागराज, सोनभद्र, बस्ती में हल्की बारिश हो सकती है। मौसम विभाग की माने तो अगले दो से तीन दिनों में दक्षिण पश्चिमी मानसून के आगे बढ़ने के लिए अनुकूल परिस्थितियां बन रही हैं। राहत की बात यह है कि मौसम विभाग ने आज प्रदेश के किसी भी जिले में हीटवेव का अलर्ट जारी नहीं किया है। मौसम विभाग के लिए आज अररिया, किशनगंज और पूर्णिया में भारी बारिश की संभावना जताई है। पटना, गया, नालंदा, नवादा सहित बारह जिलों में कुछ स्थानों पर हल्की स्तर की बारिश हो सकती है। कुछ जगहों पर मौसम शुष्क रहेगा। इससे उमस भरी गर्मी का एहसास होगा। बारिश और ठंडी हवाओं की वजह से अड़तालीस घंटों के बाद तापमान में दो से तीन डिग्री की गिरावट होगी। प्रदेश में अगले दो से तीन दिनों में बारिश की गतिविधियां की संभावना। दक्षिण पश्चिमी मानसून के आगे बढ़ने के लिए अनुकूल परिस्थिति बनी हुई है। इसके कारण ही प्रदेश में नमी की मात्रा में भी बढ़ोतरी हुई है। इससे तेज हवा के साथ बारिश होने की संभावना है। प्रदेश में 21 से 24 जून के दौरान कुछ जिलों में बारिश होने की संभावना है। इस दौरान 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवा चलने की भी संभावना है। 12 जून को बिहार में आया था मानसून। बिहार में मानसून 12 जून को एंट्री की है। अरब सागर में तूफान शांत होने के बाद बंगाल की खाड़ी में सक्रिय नमी झारखंड से होते हुए बिहार में प्रवेश कर रही है। अब दक्षिण पश्चिमी मानसून उत्तर पूर्व से मध्य प्रदेश, बिहार होते हुए गोपालगंज, सिवान, सारण के रास्ते यूपी में प्रवेश करेगा। मौसम विभाग ने की सतर्क रहने की अपील। मौसम विभाग की ओर से कहा गया है कि बारिश के दौरान आकाशीय बिजली गिरने की आशंका है। स्थिति में पेड़ के नीचे और बिजली के खंभों से दूर रहने की अपील की गई है। किसानों से कहा गया है कि मौसम सामान्य होने के बाद ही खेत में काम करने के लिए जाएं। यूपी में मानसून का इन जिलों में होगी बहत्तर घंटे जोरदार बारिश। मौसम विभाग ने जारी किया रेड अलर्ट। उत्तर प्रदेश में भीषण गर्मी के बीच देर रात एनसीआर समेत बुलंदशहर और मेरठ में बारिश से मौसम सुहाना हो गया। इसी के साथ अरब पूर्व और पश्चिमी तक झमाझम बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग की ओर से चेतावनी के अनुसार अब दिन प्रतिदिन मौसम खराब होता और राहत देता नजर आएगा। अभी पश्चिमी उत्तर प्रदेश और एनसीआर क्षेत्र समेत कुछ जिलों में चक्रवाती तूफान बिपरजॉय के असर से तेज हवाओं के साथ हल्की से मध्यम स्तर की बारिश हो रही है। मिलते हैं इसी प्रकार के अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।